दोस्तों, जितने भी हमारे NIOS के ट्वेल्थ के लर्नर्स हैं, जिन्होंने एडमिशन लिया है ट्वेल्थ क्लास में किसी भी स्ट्रीम से, वो लोग इस टाइम बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं कि उनको जो TMA अपने सबमिट करने हैं टूटर मार्क असाइनमेंट, वो TMA बनेंगे कैसे, कितने सवाल उनको लिखने हैं, उन सवालों के जवाब कहाँ से मिलेंगे, और जो सवाल वो लिखने वाले हैं वो सवाल कितने कितने मार्क्स के हैं, और TMA जो टोटल है वो उनका कितने मार्क्स का है। ये तमाम सवालों ने उनको परेशान किया हुआ है। दोस्तों, परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरा ये वीडियो आपके लेके आया है उन तमाम सवालों के जवाब, जिसमें आपको हर एक चीज बहुत ही अच्छे तरीके से समझाई जाएगी, प्रैक्टिकल आपको करके बताया जाएगा कि TMA आप कहां से अपना डाउनलोड कर सकते हैं, उन TMA के साथ साथ क्या इंफॉर्मेशन आपको मेंशन करनी है अपने फर्स्ट पेज पे सबमिट करने से पहले। और ध्यान रखना, जहां भी आप सबमिट करने जा रहे हो वहां से एक चीज आपको जरूर लेनी है। वो तमाम चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ट्वेल्थ के बच्चे परेशान ना हो, आपके TMA का हर समाधान मेरे पास है। मेरा नाम है जस्सी दोस्तों, मैं लाया हूं आपके हर सवालों के जवाब। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो, लेके चलता हूं सीधा आपको प्रैक्टिकल दिखाने के लिए मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे।
तो सबसे पहले तो आपको गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको NIOS की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन करनी है, जो है N I O S dot A C dot in. ये अब आपकी ऑफिशियल वेबसाइट आ गई है।
दोस्तों, इससे पहले कि हम शुरू करें कि TMA कहाँ से डाउनलोड करें आप अपने सब्जेक्ट्स के, उससे पहले मैं आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी कुछ सात आठ पॉइंट बताने वाला हूँ TMA से रिलेटेड, जो आपके TMA बनाने में आपकी बहुत मदद करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि TMA जो आपके कितने मार्क्स के हैं और उनमें कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको सारी वो तमाम जानकारी मिलेगी TMA से रिलेटेड जिसकी आपको ज़रूरत है और जिससे आपके TMA सही तरीके से बन सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो जब भी आप TMA अपने बनाएंगे तो फर्स्ट पेज पर अपनी पूरी जानकारी आपको देनी है, जिसमें आपका नाम आएगा, आपका रोल नंबर आएगा, आपकी क्लास आएगी और जिस सब्जेक्ट का आप TMA बना रहे हैं वो सब्जेक्ट आपको मेंशन करना है विद सब्जेक्ट कोड। दूसरा, TMA आपको अपनी हैंडराइटिंग में बनाना है, किसी दूसरे से नहीं बनाना है। तीसरा, अपने ही सब्जेक्ट्स चुने, यानी अगर आपके पांच सब्जेक्ट है तो वो पांच सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, अपने ही सब्जेक्ट के आपको TMA बनाने हैं, किसी दूसरे सब्जेक्ट का TMA आपको नहीं बनाना है। फोर्थ, सभी सब्जेक्ट्स के TMA आपके ट्वेंटी मार्क्स के होंगे, जिसमें छः क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें पहले तीन क्वेश्चन यानी पहला, दूसरा और तीसरा दो मार्क्स के होंगे, जिनका टोटल छः नंबर बनता है। चौथा और पांचवा जो सवाल होगा वो चार मार्क्स के होंगे, जिसका टोटल आठ नंबर बनता है। और छठा सवाल जो होगा वो छः नंबर का होगा। ये टोटल मिलाकर आपके बीस नंबर का TMA रेडी होता है। अब हम बात करते हैं पांचवा जो हमारा पॉइंट है कि आपको पेजेस कैसे यूज़ करने हैं अपने TMA बनाने के लिए। तो दोस्तों, आपको जो पेज यूज़ करने हैं वो वन साइडेड लाइंस वाले पेजेस आपको यूज़ करने हैं, जिसमें एक तरफ की लाइंस
होती हैं और एक तरफ की लाइंस ब्लैंक होती हैं, ऐसे ही आपको वो यूज़ करने हैं पेजेस। छठा जो पॉइंट है आपको कि जब भी अपना आप TMA बनाएंगे तो जो आपका स्टडी सेंटर है वहाँ पर जाकर आपको जमा करना है। अब आपका सवाल ये आता है कि स्टडी सेंटर कैसे पता चलेगा कि आपका कौन सा है, तो जो भी आपका NIOS का आईडी कार्ड आपको मिला हुआ है उसके नीचे देखिए स्टडी सेंटर यानी स्कूल का नाम वहाँ पर दिया गया होगा, वहाँ पर जाकर अपना आपको TMA सबमिट करना है। अब बात करते हैं हम कि TMA कब तक सबमिट कर सकते हैं आप। अगर आपके एग्ज़ाम अप्रैल मई में होने वाले हैं तो आपके पास TMA जमा करने का जो टाइम होगा वो 31 जनवरी तक होता है और 15 फरवरी तक आपके मार्क्स अपडेट होंगे TMA के। अगर आपके एग्ज़ाम अक्टूबर नवंबर में होने वाले हैं तो 31 जुलाई तक आपको अपने TMA सबमिट करने हैं अपने स्टडी सेंटर में और 15 अगस्त तक आपके मार्क्स अपडेट हो जाएंगे। इन तमाम जानकारी के साथ साथ एक बहुत ज़रूरी जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि जब भी अपना आप TMA सबमिट करते हैं तो अपने स्टडी सेंटर से यानी स्कूल में जिसमें आप जमा कर रहे हैं वहाँ से रिसीविंग यानी रिसीट लेना ना भूलें, वहाँ से रिसीट आपको ज़रूर लेनी है कि आपका TMA सबमिट हो गया। तो दोस्तों ये आठ ऐसे बहुत ही ज़रूरी पॉइंट्स थे जो आपको अपने TMA में बहुत ज़रूरी इस्तेमाल करने ही करने हैं, जिससे कि आपकी मेहनत बेकार ना जाए और आपका TMA जो है वो सही तरीके से बन जाए। और उन्हीं सवालों के ही जवाब देने हैं जो आपके TMA में आपसे पूछे गए। अब हम देखते हैं कि TMA आप डाउनलोड कहाँ से करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जब भी, भी आप आएंगे, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर लर्नर्स कॉर्नर, ठीक है। यहाँ लर्नर्स कॉर्नर पे आपको क्लिक करना है। ये देखिए ऐसे ही ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप स्क्रॉल करके नीचे आइए, यहाँ आ गया लर्नर्स कॉर्नर, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन आपको दिया हुआ है ट्यूटर मार्क असाइनमेंट, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सारे आपके ट्यूटर मार्क असाइनमेंट की डिटेल्स आ गई है। ये देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि TMA कब कब सबमिट करने होते हैं, सारा दिया गया है। अप्रैल मई के लिए कब तक जमा करने हैं, अक्टूबर के लिए कब तक जमा करने हैं। नीचे जैसे आप स्क्रॉल करके आएंगे, पहले आपको टेंथ के सारे मिल गए यहाँ पर, ठीक है। इसके नीचे जैसे ही आप जाओगे, अब यहाँ पर आपको नीचे ये मिल गए ट्वेल्थ के, ठीक है। ये सारे आपके यहाँ पर आ गए। जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके सब्जेक्ट पे क्लिक करना, उसका वो पेज खुल जाएगा, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे बिजनेस पे क्लिक किया तो बिजनेस का पेज खुल गया। ध्यान रखना यहाँ देखो राइट साइड में दिया हुआ है कि टोटल जो TMA है आपके ये ट्वेंटी मार्क्स के हैं। आप किसी भी मीडियम में इसको कर सकते हो, हिंदी या इंग्लिश, जिसमें आपको कंफर्टेबल लगता है। फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस जो हैं आपके वो टू टू मार्क्स के होंगे, ठीक है। और ये जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं इन्हीं के ही राइट साइड में देखिए आपको यहाँ पर ये दिए हुए हैं कि आप आपका पार्ट यानी लेसन नंबर वन देखिए, इसी के नीचे दिखा हुआ है लेसन नंबर वन, ये लेसन नंबर सिक्स देखिए। यानी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ हर क्वेश्चन के लास्ट में दिया हुआ है कि वो जो क्वेश्चन है आपका कौन से लेसन से दिया हुआ है। ठीक है तो फर्स्ट थ्री क्वेश्चन जो हैं ये टू टू मार्क्स के होंगे और फोर्थ और फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो फोर फोर मार्क्स का है और सिक्स्थ क्वेश्चन जो होगा वो आपका सिक्स मार्क्स का होगा टोटल। तो इस तरीके से टोटल आपके ट्वेंटी मार्क्स बनते हैं। ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आपको अपने हर सब्जेक्ट के TMA डाउनलोड कर लेने हैं और फिर उसके बाद जो जो उसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं अपनी बुक में से वही लेसन ओपन कीजिए और उस, उस क्वेश्चन का आंसर इसमें दे दीजिए।
इनके अलावा आपको अदर TMA बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस यहीं से जाके आपको अपने TMA रेडी करने हैं। तो उम्मीद करता हूँ अब आपका जो एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न था, बहुत बड़ा एक आपको हैरानी होती थी कि यार कितने सवाल बनाने हैं, कितने सवाल लिखने पड़ेंगे, कहाँ से TMA के जवाब मिलेंगे, क्वेश्चंस क्या होंगे, उनके आंसर्स क्या होंगे, वो सारे सवाल जवाब अब आपको इस वीडियो में अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके बहुत यूज़फुल रहा होगा। यूज़फुल रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।